Hello everyone, JKSSB aspirants के लिए एक इंपॉर्टेंट मैसेज है। आपको पता है कि आप JKSSB का एग्ज़ाम के लिए तैयारी करते हैं, उसके बाद भी it's very difficult for you to get in the final list. कोई 10 मार्क्स से, कोई 15 मार्क्स से कम कंटिन्यूसली रह, रह जाता है। अब यहाँ पर दिक्कत क्या है? दिक्कत ये है कि बच्चा इसलिए क्वालिफाई नहीं कर पाता कि एग्ज़ाम थोड़ा डिफिकल्ट है। हमें पता है कि JKSSB की लेवल उतनी ज़्यादा डिफिकल्ट तो नहीं है जितना KAS या यूपीएससी जैसे एग्जामिनेशन में होती है। पर दिक्कत कहाँ पे आती है स्टूडेंट को? दिक्कत यहाँ पर आती है कि बच्चा जिन लोगों के साथ कम्पीट करता है वो बच्चे एसएसबी के नहीं हैं। तो हमने ये देखा है कि हर साल कश्मीर से हज़ारों स्टूडेंट्स ias का एग्जाम देते हैं, क्वालिफाई सिर्फ 10 या 15 बच्चे करते हैं, बाकी सारे बच्चे कौन सा एग्जाम देते हैं? वो KAS का एग्जाम देते हैं। KAS में भी हमने देखा 30,000 बच्चे KAS का एग्जाम लिखते हैं, उसके बाद भी क्वालिफाई आपके दो ढाई सौ बच्चे होते हैं। तो बाकी के हज़ारों बच्चे फिर क्या करते हैं? वो एसएसबी में बैठते हैं। तो एसएसबी का जो बच्चा है उसका कंपटीशन एसएसबी के बच्चों के साथ नहीं है, एसएसबी बच्चे का कंपटीशन ias और KAS के बच्चों के साथ है। बार बार हमने देखा कि बच्चा ias और KAS का एग्जाम के साथ साथ एसएसबी जैसे एग्जामिनेशन में भी बैठता है, इसीलिए आपका कंपटीशन थोड़ा एडवांस लेवल का हो जाता है। यहाँ पर बच्चे को खास ख्याल रखना है कि पोस्ट आने का इंतजार नहीं किया जाता है। आपकी बहुत बेहतरीन तैयारी वो होती है कि आप एग्जाम आने से पहले ही एग्जाम की तैयारी कर लें, ठीक है, ताकि आपका एक सिस्टम, आपका एक प्रोसेस पहले से तैयार हो कि आप एग्जाम का नोटिफिकेशन आएगा और आप रिवीजन अपना शुरू कर लें। हम आस आखिरी देर तक इंतजार करते रहते हैं कि नोटिफिकेशन आएगी तब हम अपनी तैयारी शुरू कर लें। ये एक, अ, you know, a, selecting, selectee या फिर टॉपर का एटीट्यूड नहीं होता। तो अभी जैसे कि कहा जा रहा है हर जगह न्यूज़ में है कि नायब तहसीलदार के पोस्ट पाइपलाइन में है। हमें बस ये है कि एक अपॉर्चुनिटी हमारे पास आ रही है, तो क्या हम उसके लिए अभी से तैयारी करना शुरू कर लें या नहीं। अगर आप 2017 का नायब तहसीलदार का नोटिफिकेशन देखेंगे आपको पता चलेगा उसमें कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आने वाले नायब तहसीलदार के सिलेबस में नहीं हो सकती। जैसे वहाँ कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ जम्मू कश्मीर पे क्वेश्चंस थे और आपको पता है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ जम्मू कश्मीर 2019 के रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट के बाद आज उसका कुछ खास इंपॉर्टेंस है नहीं, तो उसका टॉपिक रखना सिलेबस में कोई माने नहीं उस चीज़ का। ऐसे ही हमने देखा मैथमेटिक्स काफ़ी कम पूछा गया था लास्ट टाइम, तो हो सकता है मैथमेटिक्स इस बार थोड़ा ज़्यादा हो। पटवारी में भी मैथमेटिक्स नहीं था तो मे बी मैथमेटिक्स की इंपॉर्टेंस यहाँ पर देखी जाए। बाकी आपका general studies, history, economics, environment, geography, polity, ये सब हर एग्जाम में पूछे जाते हैं और एनटी में भी होगा। उसके साथ साथ इंग्लिश आपका एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट रहेगा उसमें। ऐसे ही जम्मू कश्मीर की जो टोटल आपकी जनरल नॉलेज है वो भी आप इसमें देखेंगे as a syllabus, it would be part of it. उसके बाद उर्दू एक डिबेटेबल, you know matter है कि वो उसमें रहेगा या नहीं रहेगा, उस पर हम गवर्नमेंट तक ये चीज़ छोड़ देते हैं, फिलहाल हमें उस डिबेट में नहीं जाना। तो आप इसकी तैयारी अब शुरू कर सकते हैं।
हमने क्विंटेसेंस में ऑफलाइन ऑनलाइन बेसिस पर ये ऑलरेडी शुरू कर चुके हैं हम। आप हमारी एप्लीकेशन पे जा सकते हैं, जिनको ऑनलाइन ये तैयारी करनी है वो हमारी एप्लीकेशन पे एक नया कोर्स जो बिल्कुल रिसेंटली पब्लिश हुआ है वो नया कोर्स वो ले सकते हैं वहाँ से और अपनी तैयारी बिल्कुल टॉप टॉप नॉच फैकल्टी के साथ अपनी तैयारी मुकम्मल कर सकते हैं। उसमें हम उसके बाद कुछ एडिशनल मटेरियल भी डालेंगे जो आपके बाकी एग्जाम्स के लिए भी इंपॉर्टेंट होगा। तो ये ऑनलाइन बच्चों के लिए है और जो ऑफलाइन इसकी तैयारी करना चाहते हैं उनको करानगर गोल मार्केट श्रीनगर आना पड़ेगा। वहाँ पर क्विंटेसेंस के मेन कैंपस में हम अपना ये ऑफलाइन बैच शुरू कर रहे हैं। तो उसमें ऑलरेडी आज एक ओरिएंटेशन हो चुका है और अगले कुछ दिन भी ओरिएंटेशन चलेगा, उसके बाद रेगुलर क्लासेस शुरू शुरू हो जाएंगी। This was a short message. Thank you so much. God bless you.